Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद को पॉजिटिव और हील कर रहे होंगे। Viewers, आज हम करने वाले हैं आपके पर्सन के Late Night Thought reading। देखेंगे Late Night Thought में आपके पर्सन क्या कुछ उनके मन में, उनके दिमाग में, दिल में चल रहा है। एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, सभी के लिए की जा रही है, सभी राशियों के लिए, सभी व्यक्ति के लिए हो रही है। तो हो सकता है हर एक बात हर एक से रेजोनेट ना हो, जो आपसे रेजोनेट हो वो रखें, बाकी को इग्नोर करें। रीडिंग से अगर आपको क्लैरिटी मिलती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी और वीडियोस के लिए। तो चलिए देखते हैं आप जिस व्यक्ति से डील कर रहे हैं उनके दिल दिमाग में आपको लेके क्या चल रहा है। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स गाइड करें, बताएँ मेरे व्यूअर जिस व्यक्ति को लेके रीडिंग देख रहे हैं, इनके पर्सन के मन में, इनके पर्सन के दिल में मेरे व्यूअर्स को लेके क्या कुछ चल रहा है। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स उसको क्लेरिफाई करें, बताएँ क्या कुछ है उनके मन में। हम्म, number 44 thinker, exchanging gifts, number 11 by the book की एनर्जी यहाँ पर आ रही है, message in the bottle, treasure island, here and now और फ्रेंड। एक गाना चैनल हो रहा है, जग सूना सूना लागे रे, सुना है ना आपने? शायद शाहरुख खान का है, जग सूना सूना लागे। एक वो दीपिका पादुकोण, पादुकोण के साथ में शायद फिल्म थी, उसका है ये गाना, है ना? वही है कि बिन, बिन तुम्हारे, आज अगर आप देखेंगे ये पर्सन आपको यही कहना चाहते हैं कि बिन तुम्हारे जग सूना सूना है, कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा, मन नहीं लग रहा कहीं पे, किसी के साथ को ये एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। And they want, they want to connect with you, ये एनर्जी में यहाँ पर आ रहा है, जिसे आप खुद देख सकते हैं। इस व्यक्ति का जो इंटेंशन है, जो फीलिंग है, वो यही है, जैसे कि बहुत स्ट्रांगली इसके, इसके खुद के मन अंदर ये डिज़ायर है इस व्यक्ति के अंदर कि वो आपसे जुड़े, आपके पास आए, आपके साथ आए, आपके साथ में रहे। लेकिन राइट now viewers ऐसा नज़र आ रहा है कि ये जो कनेक्शन है ना, बहुत सारा कॉम्प्लिकेशंस लेके चल रहा है, बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस। यहाँ पे हर कदम कदम पे एक नई चुनौती खड़ी है, हर कदम कदम पे चीज़ें जैसे नज़र आ रहा है कि अब ये प्यार नहीं रह गया है। यहाँ पे इस प्यार को जैसे किसी ने, किसी थर्ड पर्सन ने या किसी अनदर पर्सन ने, व्यूअर्स यहाँ पे बात करूँगी, जैसे कि गेम सा बना दिया है, ठीक है।
कि तुम ये करो, तुम वो करो, तुम ऐसा करोगे तो ऐसा हो जाएगा, वैसा करोगे तो वैसा हो जाएगा। जिसे कहते हैं ना हाँ आपके कनेक्शन में व्यूअर्स यहाँ पे चालें चली जा रही हैं, ऐसा नज़र आ रहा है। चालें चल रहा है कोई अनदर और नाच रहे हो आप दोनों, आप और आपके पर्सन, ऐसा यहाँ पे नज़र आ रहा है। या किसी की चाल का आपके पर्सन यहाँ पे शिकार हो गए। आपके पर्सन यहाँ पे ये भी कह रहे हैं, जैसे किसी पे कहते हैं ना ब्लाइंड टच नहीं करना चाहिए। अगर आप किसी पे ब्लाइंड टच करोगे तो वो व्यक्ति के आप ऊपर आप फुल्ली फुल्ली डिपेंडेंट हो जाते हो। अब वो व्यक्ति जो चाहेगा वो आपसे करवा सकता है। तो ये नहीं करना चाहिए, पहले देख लेना चाहिए कि वो व्यक्ति जिसके ऊपर आप ट्रस्ट कर रहे हो, क्या वो ट्रस्ट के लायक है? क्योंकि कहीं ना कहीं आप ट्रस्ट करके उसको अपनी लाइफ में एंट्री देते हो, उसको अपने सुखों से दुखों से कनेक्ट करते हो और खुद कहीं ना कहीं इनवाइट कर लेते हो कि आ बैल और मुझे मार, यानी कि उसको इतनी परमिशन मिल जाती है कि वो आएगा और आपकी लाइफ में आपको दर्द देगा, तकलीफ़ें देगा और वो खुद से आपने इनवाइट की होती है। तो आपके पर्सन के साथ में कुछ ऐसा ही हो रहा है कि किसी की चाल का यहाँ आपके आपके पर्सन यहाँ पे शिकार हो गए हैं और वो जो चाल है, ठीक है, वो यहाँ पे धीरे धीरे इनको समझ में आ रही है धीरे धीरे एकदम से तो नहीं आई, अगर एकदम से आती तो ये बहुत चीज़ें पहले ही सॉर्ट आउट कर चुके होते, लेकिन अब आ रही है, पहले नहीं आई थी। इसीलिए व्यूअर्स आज आपके पर्सन आपके बिना कह रहे हैं, दिल सुना, मतलब कहते हैं जग सुना सुना, दिल नहीं है, यहाँ तो जग ही सुना है, क्योंकि यहाँ पर ये एनर्जी बता रही है कि इंसान की ज़िंदगी में, देख रहे हो यहाँ पे यहाँ पे एक ये, यहाँ पे एक फ़ीमेल है, ठीक है, उसका जो सर भी है वो भी डाउन है, एक घोंसला सा है और जिसमें वो अकेली बैठी है, या बैठा है जैसा भी आपको, और आसपास हर चीज़ यहाँ पर अगर देखेंगे जस्ट स्टोन ही स्टोन है, रॉक ही रॉक है, कोई भी चीज़ें ऐसी नहीं है जिसको जीवंत कह सकें। तो ये व्यक्ति की लाइफ में कुछ ऐसा ही चल रहा है कि बिना आपके और आपसे दूर जाके, अगर इन्होंने किसी की चाल में फंस के आपसे दूर जाने का जो निर्णय है वो ले लिया था, तो आज आपके पर्सन पछता भी बहुत रहे हैं, बहुत पछता रहे हैं, बहुत रिग्रेट में हैं। और मैंने बोला था आपसे बात करना चाह रहे हैं व्यूअर्स, तो एनर्जी मेरे पास यहाँ पे है, ठीक है। ये व्यक्ति आपको अपने अपने मन में बहुत कुछ दबाए बैठे हैं, बहुत कुछ कहना चाहते हैं आपसे, कम्युनिकेट करना चाहते हैं। इनके इमोशंस कहीं ना कहीं व्यूअर्स ऐसा नज़र आ रहा है कि धीरे धीरे ही से ही सर पर सरफेस पे आने लगे हैं, ठीक है, धीरे धीरे से ही, पर अभी भी ओपन अप नहीं हुए हैं आपके पर्सन। सरफेस पे आने का मतलब कि वो व्यक्ति चाह रहा है कि वो आपको बता दे अपनी लाइफ के बारे में कि उनके साथ में क्या कुछ हो रहा है, क्या उन्होंने देखा है आपसे दूर जाके, किस तरह के हालातों से वो व्यक्ति गुजर रहा है और उसका जो डिसीजन था उसका रिज़ल्ट क्या रहा है। आपके पर्सन यहाँ पे ये भी कहना चाहते हैं, जैसे कि ऐसा नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपने अपनी लाइफ से ये ऐसे लोगों को या फिर ऐसी जो नेगेटिविटी यहाँ इनके आसपास भर गई है, ये पूछ रहे हैं जैसे कैसे निकालूं मैं, कैसे निकलूं मैं, क्योंकि ये पर्सन व्यूअर्स मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि ये इस एनर्जी से निकलना चाहते हैं।
ठीक है, ये आपके पास में आना चाहते हैं, आपके साथ में रिश्ता जो है अपना आपके पर्सन बनाना चाहते हैं। ये एनर्जी में आ रहा है, आप यहाँ पे खुद देख सकते हैं। जैसे आपके पर्सन को ये चीज़ समझ में आने लगी है कि इनको आगे तो बढ़ना होगा, इनको सेल्फ से करना होगा, क्योंकि कुछ चीज़ें इंसान को खुद ही करनी होती हैं, खुद ही आगे बढ़ना होगा, खुद ही उसे एक्शन लेना होगा, कोई सिर्फ उसको इन्फ्लुएंस कर सकता है। अगर आपको अपनी ज़िंदगी बदलनी है तो लोग आपको सिर्फ रास्ता दिखा सकते हैं, उस रास्ते पर चलना इंसान को खुद होता है। मानते हो ना इस बात को, है ना? आप किसी की उंगली पकड़ के उसे चलाना सिखा तो सकते हो, लेकिन उसको आगे बढ़ना या उस रास्ते पे कंटिन्यू करना वो उसको खुद ही करना होगा, है ना? तो ये है कि आजकल की लाइफ व्यूअर्स आपके पर्सन की ऐसी नज़र आ रही है जहाँ पर ये अपने आप को बहुत ज़्यादा अकेला और ऐसा महसूस कर रहे हैं कि अब मैं मतलब इनके अंदर अगर मैं देखूँ ना व्यूअर्स, ये ऐसी गहरी शा क्या बोलते हैं, शतरंज का साजिश कह सकते हैं, जिसका शिकार हुए हैं, चाल खेली गई है बाकायदा इनके साथ में, और जिसको अब आके आपके पर्सन यहाँ पे समझ पा रहे हैं, राइट। अब व्यूअर्स यहाँ पे हुआ क्या है, आपके पर्सन यहाँ पे ये कहने की कोशिश करें जैसे कि कुछ इंसान को कहते हैं ना कि कुछ छोटा सा दिखाया, लेकिन उसके बदले इनको इनसे बहुत कुछ छिन गया। ये एनर्जी गाइस मुझे यहाँ पे मिल रही है। कुछ लोगों के पर्सन की व्यूअर्स यहाँ पे ये भी एनर्जी आ रही है कि अगर आपके पर्सन ने आपको किसी तरह का कोई कमिटमेंट देने से मना किया या कमिटमेंट दिया तो सही पर उसे पूरा ना कर सके, कमिटमेंट था साथ निभाने का, कमिटमेंट था एक होने का, ठीक है, लेकिन इस व्यक्ति ने आपको वो कमिटमेंट अपना जो दिया था वो पूरा नहीं किया था। राइट ना वो उसी कमिटमेंट को यहाँ पे सोचते हुए नज़र आ रहे हैं, उसी बात पे, उसी सिचुएशन को यहाँ पे सोचते हुए नज़र आ रहे हैं कि इन्होंने मतलब कहीं ना कहीं आपके साथ में जो भी उस समय किया था, ये कहीं उसकी वजह से तो नहीं हो रहा, उन हालातों की वजह से तो नहीं हो रहा। कहते हैं ना, दिल किसी का दुखाओगे तो खुश तुम भी नहीं रह पाओगे। तो वही आपके पर्सन की यहाँ पे एनर्जी है, ठीक है। तो आप यहाँ पे आपके पर्सन व्यूअर्स यहाँ पे मिस क्या कर रहे हैं, मिस कर रहे हैं एक बेहतरीन और बेहतरीन से बेहतरीन लाइफ जो इनको मिल सकती थी, ठीक है, इनकी हो सकती थी लाइफ, मतलब एक सुकून भरी हो सकती थी, लेकिन नहीं है इनकी लाइफ में। प्रेजेंट में अगर मैं देखूँ ना व्यूअर्स, इनकी लाइफ में प्रेजेंट में ये है, ठीक है। सो और देखते हैं और क्या मैसेजेस हैं यहाँ पे। ये ऑल साइन कलेक्टिव रीडिंग है, सो डोंट वरी. राशि आएंगी मैं आपको खुद बता देती हूँ। अगर मैं कभी राशि नहीं बताती हूँ तो उसका भी कोई रीज़न यूनिवर्स की तरफ से ही होता है, ठीक है। कार्ड हमारे सामने होते लेकिन राशि नहीं बताते, इसका मतलब नहीं है कि ऑल साइन कलेक्टिव रीडिंग नहीं है, सभी के लिए होती है, ठीक है। सो प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स बताएं और क्या चल रहा है इस व्यक्ति के मन में।
हम्म अगेन नाइन ऑफ सोर्ड की एनर्जी व्यूअर्स, ये व्यक्ति कहीं ना कहीं यहाँ पे बॉटम से कार्ड आ रहा है टावर का, तो टावर कार्ड यहाँ पे क्या दिखा रहा है, इस व्यक्ति की लाइफ में जो भी कुछ इस समय चल रहा है, जो भी कुछ इस समय हो रहा है, वो सही नहीं हो रहा है इनके साथ में, ठीक है। इस व्यक्ति को इस समय कुछ भी समझ में नहीं आ रहा और आपके पर्सन यहाँ पे मतलब उनका जो मुझे देख पा रही हूँ मैं यहाँ पे कि उन्हीं का रिवर्स एक्शन यहाँ पे देख रहे हैं अपनी लाइफ में। इस व्यक्ति को व्यूअर्स आपके अगर उन्होंने आपके साथ में सच में इनजस्टिस किया है ना, आपके साथ में गलत किया है, धोखा दिया है, या फिर आपके साथ में मैनिपुलेशन किया है, तो आज आपके पर्सन इस चीज़ को लेकर रिग्रेट में बहुत है। पर राइट नाउ तो व्यूअर्स यहाँ पे मैं इस व्यक्ति की जो ओवरऑल एनर्जी पिकअप कर पा रही हूँ वो बहुत ही पेनफुल सफरिंग को रिप्रेजेंट करता है, जहाँ पर इंसान अपनी ज़िंदगी में इन्होंने अचानक से कोई टावर मोमेंट देख लिया है, ठीक है। और ये टावर मोमेंट है क्या, चेहरे रिवील होना, ठीक है। मास्क उतर रहे हैं लोगों के, जिन पे इन्होंने भरोसा किया था ना, जिन पे इन्होंने भरोसा किया था वो मास्क उतर रहे हैं यहाँ पे, अगर आप इस कार्ड को क्लियरली देख पा रहे होंगे तो, ठीक है। तो यही कहते हैं ना व्यूअर्स यहाँ पे कि भाई इंसान को सोच समझ के किसी के ना किसी के साथ में कनेक्ट होना चाहिए, ऐसे नहीं होना चाहिए। तो वही आपके पर्सन के साथ में यहाँ पर हो रहा है। जेमिनी लिब्रा एक्वेरियस की एनर्जी व्यूअर्स यहाँ पे अभी तक आई है, ठीक है। तो ये राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है। This person is pain, again ये पेनफुल सिचुएशन है जिससे आपके पर्सन कहीं ना कहीं, अ, हील होने की, रिकवर करने की, अपने आप को समझाने की, बहलाने की, फुसलाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ये ऐसी एनर्जीज हैं जहाँ पर इंसान सुकून भरे पल तलाश रहा है, जहाँ पर वो अकेला रहना चाहता है, जैसे आप किसी से कनेक्ट ही नहीं होना चाहता क्योंकि उसको विश्वास नहीं रहा, ठीक है। स्पेशली उन लोगों पे जिन लोगों को इन्होंने अपना माना, राइट। अब this person is missing you a lot, why I am saying, क्योंकि मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि अब ये व्यक्ति जो है अपनी पुरानी यादों में कहीं ना कहीं अटका हुआ है और अपने हार्ट को यहाँ पे इस व्यक्ति ने देखो निकाल के अलग कर दिया है, जैसे कि वो अपने फीलिंग को ना इस समय और ज़्यादा, मतलब ऐसा नज़र आ रहा है कि वो पर्सन पेन में तो है, आप समझ रहे हैं, पेन में तो है, बट जो आपसे उनकी फीलिंग कनेक्ट हो रही है, कहीं ना कहीं जो दिल से बातें निकल रही हैं, ये वो इस व्यक्ति को और ज़्यादा परेशान कर रही हैं, और ज़्यादा इस व्यक्ति को कहीं ना कहीं रुला रही हैं, तड़पा रही हैं। ऐसी एनर्जी गाइस यहाँ पे नज़र आ रही है, जैसे कहीं ना कहीं उनसे एक डिस्टेंस बनाने की आपके पर्सन यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, अपनी ही भावनाओं से, अपने ही दिल से, ठीक है। क्योंकि दिल पे इनको जैसे कह रहे हैं कि दिल पे एतबार क्या ही करूँ मैं, कि जिस पे एतबार किया आज वही मेरा मेरा दिल तोड़ बैठा है, ये तोड़ बैठी है, ठीक है। ऐसी एनर्जीज में आपके पर्सन खुद आ गए हैं।
मैंने जैसे बोला था व्यूअर्स आपसे कि ये व्यक्ति आपके साथ को बहुत मिस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये व्यक्ति की एनर्जीज आ रही है, इनके माइंड में कहीं ना कहीं आज आपको लेके जो इमेज है वो क्या कहती है, वो ये कहती है कि अगर इनका जो आपके साथ में रिलेशनशिप बन गया होता या फिर आपके साथ में शादी हो गई होती तो लाइफ इनकी कैसी होती, एटलीस्ट लाइफ बेहतरीन होती। ये राइट ना इस सिचुएशन में तो नहीं होते, फोर यहाँ पर भी फोर वहाँ पे भी है, लेकिन इनको मिला क्या, उनको वो मिला जो हो सकता था, जिसको ये सोच रहे हैं, जिसको ये इमेजिन कर रहे हैं, वो ये कर रहे हैं। तो ये एनर्जी गाइस यहाँ पे है कि इस व्यक्ति की लाइफ में इस समय बहुत क्रिटिकल या पेनफुल टाइम चल रहा है और इस पेनफुल टाइम से ये अपने आप को हील करने की, रिकवर करने की कोशिश यहाँ पे करते हुए नज़र आ रहे हैं। हाँ, बात तो करना चाहते हैं, नो डाउट ये बात तो है, और बात करके आपसे जैसे कि कहते हैं ना आपका साथ पाना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, कहीं ना कहीं अकेलापन है क्योंकि किसी और से वहाँ पे जो यहाँ पर आपके पर्सन है ये वहाँ पे किसी से कनेक्ट नहीं होना चाहते, लेकिन इनके मन में ये ज़रूर है कि वो आपसे कनेक्ट होने की इनकी ख्वाहिश यहाँ पे नज़र आ रही है, ठीक है। तो अगर मैं देखूँ व्यूअर्स यहाँ पे जो मैसेज की भी एनर्जी आई है वो यही दिखाई देती है कि भाई व्यक्ति आपसे अगर बात भी करना चाहता है तो इस उम्मीद से बात करना चाहता है कि इस वक्त आप उनको समझेंगे, उनका साथ देंगे, उनको सपोर्ट करेंगे, ठीक है, उनका साथ निभाएंगे, उनका जो इस समय वो व्यक्ति टूटा हुआ बिखरा हुआ उनका हाथ थाम लेंगे। तो आपसे इस उम्मीद से बात करना चाहते हैं, ठीक है। ट्रेजर, हम्म, नाइन नंबर एनर्जी भी यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग आई है, अगेन नंबर नाइन की एनर्जी है, ठीक है। तो ये रिवर्स एनर्जी क्या बता रही है कि भाई इस व्यक्ति के इस समय इमोशंस कहीं ना कहीं बहुत ट्रिगर हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा पेनफुली ये एनर्जी में चले गए हैं आपके पर्सन, और ये इसे निकलने के लिए झटपटा रहे हैं। जैसे कह रहे हैं कि मेरी हर एक उम्मीद टूट रही है, मेरी हर एक ख्वाहिश बिखर रही है, मेरी, मेरी भावनाएं आह, आहत हो रही हैं। जैसे इनकी खुद की जो भावनाएं हैं ना वो इतनी ट्रिगर हो रही हैं कि इस व्यक्ति को उसे निकलने में ही झटपटा रहे हैं। ऐसी एनर्जी गाइस यहाँ पे मिल रही है। सोच रहे हैं जैसे कोई मेरा हर एक सपना पता नहीं पूरा होगा नहीं होगा, क्या होगा। ये एनर्जी में व्यूअर्स आपके पर्सन आ गए हैं। करंट सिचुएशन को अगर मैं देखूं व्यूअर्स, ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकल मतलब चीज़ें ये दिखाई दे रही है कि इस व्यक्ति ने बहुत ज़्यादा, अब उन लोगों पे विश्वास नहीं कर रहे हैं जिन लोगों पे इन्होंने ब्लाइंड ट्रस्ट किया है, ठीक है। और एक चीज़ और जो इनको समझ में आ गई है, कहते हैं ना कभी-कभी ज़रूरी नहीं है जो तुम्हारे जैसा दिखता हो, जो तुम्हारे जैसी सोच रखता हो, वही इंसान तुम्हारे लिए परफेक्ट हो, है ना। एक चीज़ कुंडली में देखी जाती है, आपके, आपका जो अपोजिट सातवां भाव होता है वो आपका हस्बैंड या वाइफ का होता है, है ना। सातवां जो भाव होता है उसको कहते हैं, और वो आपकी कहीं ना कहीं सोच से थोड़ा अलग ही होगा, वो व्यक्ति आपका जस्ट एक अपोजिट ही मिलेगा। ये चीज़ें होती हैं और ये होना कहीं ना कहीं बेस्ट भी होता है। क्यों? क्योंकि जहाँ पे आप में कमी है वो कमी सामने वाला पर्सन पूरी कर देगा। तो ये चीज़ें हैं व्यूअर्स, आज आपके पर्सन को इसी चीज़ में आप दी बेस्ट नज़र आते हो कि बेशक आप उनकी जैसी सोच नहीं रखते थे, ठीक है, आप उनको सलाह देते थे, आप उनको टोका टाकी करते थे, आप उनको सही एडवाइस दिया करते थे, मतलब ये करो ये मत करो या फिर ये सही है वो गलत है। तो ये चीज़ें इनको समझ में आ रही हैं कि अगर उसने ऐसा कर रही थी या कर रहा था तो वो सही था, उसका जो माइंडसेट था वो सही था। और आपके पर्सन को ये चीज़ समझ में आ रही है, ठीक है। हम्म अगेन नंबर फाइव पे नंबर फाइव ही आया है। भाई ये व्यक्ति आपको बहुत याद कर रहे हैं। आज रात अगर सो जाएं आराम से चैन से तो कह दीजिएगा इनकी, इनको नींद नहीं आने वाली है। ये आपको बहुत याद करेंगे, बहुत रोएंगे, बहुत तड़पेंगे। पुराने पलों को मिस करने वाली एनर्जी है व्यूअर्स। और एक एनर्जी यहाँ पे रिग्रेट की भी है कि वाई इन्होंने आपके रिलेशनशिप के लिए एफर्ट्स क्यों नहीं लगाए, इन्होंने आप पे बिलीव क्यों नहीं किया, इन्होंने आपकी बात को क्यों नहीं माना। यहाँ पे वो भी आ रहा है। इन्होंने इतनी जल्दी हार इस कनेक्शन को लेके क्यों मान ली, यहाँ पे ये भी एनर्जी है। ये व्यक्ति भी बस, क्योंकि अगर हम देखें यहाँ पे तो फूल की एनर्जी आती है, तो दिस पर्सन वांट्स समवेयर कि कुछ पुराना एंड करके एक न्यू बिगिनिंग आपके कनेक्शन में करना चाहते हैं। देख रहे हो, टू ऑफ कप्स विद फूल की एनर्जी आई है, तो ये एनर्जी क्या बता रही है कि ये जो व्यक्ति है इसके मन में जो है वो एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पर ये व्यक्ति बिल्कुल मतलब एक लाइफ मस्त मौला जीना चाहता है आपके साथ में, केयर फ्री लाइफ जीना चाहता है, फिर से नई शुरुआत करना चाहती है, ये चाहता है, ठीक है। तो यही है व्यूअर्स, इस व्यक्ति का कहीं ना कहीं जो डिज़ायर है वो यही नज़र आ रही है। यहाँ पे मुझे फोर टाइम नाइन की एनर्जी मिली है आपकी रीडिंग के अंदर, और फीलिंग आ रही है इस व्यक्ति की तरफ से वो ये कि ये कुछ ना कुछ एंड अप करके, कुछ कर, पूरा करके, कुछ जैसे कहते हैं ना नाउ इज़ इनफ, एक नई शुरुआत करनी है, उसकी एनर्जी गाइज मुझे यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। तो ये आपके पर्सन के राइट नाउ की एनर्जीज आ रही है। चलिए देखते हैं उनके फीलिंग्स में आपके लिए एक और क्या मैसेजेस है। वो गाना ज़रूर सुनना, मुझे फिर से चैनल हो रहा है वही गाना। तो आपके लिए देख लेते हैं आपके पर्सन के चैनल मैसेज यहाँ पे क्या आ रहे हैं। देखो जो भी मैसेज आए हैं आपके पर्सन की तरफ से, जो भी आपसे रेजोनेट हो वो रखना, बाकी को इग्नोर करना। क्या मैसेजेस हैं आपके लिए? I feel you leaving me behind. आपके पर्सन को भी देखो इस समय इनकी जब पेनफुल सिचुएशन है तो ऑल्सो दे फील लाइक कि आप भी उनसे दूर जा रहे हो, आप भी उनसे दूर होते चले जा रहे हो, डिसकनेक्ट होते चले जा रहे हो। And this person feeling like a orphan without you, ठीक है। जैसे वही गाना फिर से इसलिए चैनल हुआ आपके लिए कि भाई इनकी दुनिया ही आप हो इस समय, कहीं ना कहीं ऐसा नज़र आ रहा है इनकी आपके बिना इनके लिए बहुत मुश्किल है। आपके पर्सन आपको बहुत प्यार कर रहे हैं, अनकंडीशनली प्यार करना चाहते हैं आपको, आपके पर्सन साथ होना चाहते हैं। We will be together again, क्या हम साथ में हो सकते हैं, क्या हम साथ में फिर से जुड़ सकते हैं, ठीक है।
I know I have lost you इनको पता है कि आपको खो चुके हैं, आप इनकी लाइफ से दूर जा चुके हो, इनको पता है। जब आप चले गए हो तो इनको बहुत रिग्रेट हो रहा है। तो ये एनर्जी गाइस यहाँ पे मुझे मिल रही है, कहीं ना कहीं व्यक्ति पेनफुल सिचुएशन में तो है ही, ठीक है। और ये आपसे जुड़ना चाहते हैं, आपके होना चाहते हैं, आपसे प्यार चाहते हैं, आपका साथ चाहते हैं। वो मैंने बोला था ना आपका, आप इनका हाथ पकड़ लो, बस आपके पर्सन की यही इंटेंशन यहाँ पे नज़र आ रही है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं व्यूअर्स किसी की चाल तो ज़रूर कामयाब हो गई आपके कनेक्शन में, जो जिसने करना चाहा था वो कर लिया, और जब आपने मूव ऑन भी कर लिया है तो इस व्यक्ति कहीं ना कहीं कम्प्लीटली आज ये अपने आप को अकेला महसूस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये एनर्जी गाइज आपके पर्सन की आज रात की आई है। I hope so आपके लिए रीडिंग हेल्पफुल रही होगी। अगर रही है तो क्लेम करें, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। पर्सनल रीडिंग के लिए आप चाहें तो अप्रोच कर सकते हैं। तो ये थी रीडिंग आपके लिए। Bye bye, take care.